हिस्सा है और आदमी नेक्स्ट टू ब्रेड, दांते ने कहा था नेक्स्ट टू ब्रेड, यानी कि रोटी के बाद आदमी को क्या चाहिए, वो शिक्षा चाहिए। शिक्षा के छात्र क्षेत्र में अगर हम देखें तो पूरे ही देश में एक व्यवस्था चली आ रही है कि शिक्षा के क्षेत्र में सरकार पैसे खर्च करना नहीं चाहती है। अधिकांश तौर पर प्राइवेट सेक्टर को ये सारी ज़िम्मेदारी सौंप दी गई है। जो काम सरकार का होना चाहिए, जो पढ़ाई एक इंजीनियर के क्षेत्र में और एक टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में या एमए करता है जो बच्चा, आज वो बारह हज़ार, पच्चीस हज़ार रुपये दे के करके वो शिक्षा ग्रहण कर रहा है, सरकार इससे भाग रही है। प्राइवेट मोड जो होता है वो शिक्षा के क्षेत्र में एक अच्छा कहना पर्याय नहीं हो सकता है। जो प्राइवेट कॉलेजेज रहे हैं नेशनल मूवमेंट के समय से, जैसे एसडी कॉलेज ग्रुप या डीएवी कॉलेज ग्रुप, ये कांग्रेस के द्वारा क्रिएट किए गए थे अंग्रेजी शिक्षा के खिलाफ में, लेकिन सरकार भाग रही है। जबकि अच्छी टेक्नोलॉजी वाली शिक्षा, इंजीनियरिंग वाली, मेडिकल कॉलेज वगैरह की जो सुविधाएँ हैं वो आपको तभी मिलेंगी जब सरकार इस क्षेत्र में आगे बढ़ेगी। सरकार इसको एक जिम्मेदारी के तौर पर ले, क्योंकि उन्हीं देशों ने, अगर आप वेस्टर्न वर्ल्ड को देखें, उन्हीं देशों ने तरक्की की है जो शिक्षा के क्षेत्र में आगे गए हैं, जिन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में एक बड़ा पैसा खर्च किया है। आप इंटर तक शिक्षा फ्री दीजिए, लेकिन आप डिग्री कॉलेज में आप दीजिए, क्योंकि हिंदुस्तान एक गरीब देश है, यहाँ की जो पर कैपिटा इनकम है आदमियों की वो थोड़ी कम है, लेकिन आप उसको भी।